Hello friends, welcome back to my channel Learn and fun with Aastha. So friends, आज हम थॉमस अल्वा एडिसन के बारे में एक कहानी सुनेंगे और जानेंगे कि उन्होंने कौन कौन से आविष्कार करे जिनका हमारी ज़िंदगी में अभी भी बहुत ही ज़्यादा महत्व है।
शाम के समय जब अंधेरा होता है तो हम अपनी उंगली से एक बटन दबा देते हैं और बिजली का बल्ब जल जाता है और यह जलता बल्ब अंधकार को समाप्त कर सारे कमरे को प्रकाशमान कर देता है। क्या तुम जानते हो कि यह बिजली का बल्ब किसने और कब बनाया था? इसका आविष्कार थॉमस अल्वा एडिसन नाम के एक अमेरिकन वैज्ञानिक ने लगभग सवा सौ वर्ष पूर्व किया था। एडिसन एक महान वैज्ञानिक थे। उन्होंने लगभग एक हज़ार आविष्कार किए थे। एडिसन बचपन से ही कुछ ना कुछ सोचते रहते। कक्षा में वे गुमसुम रहते। घर आकर भी अपने कमरे में घुसकर छोटी छोटी शीशियों को उलट पलट कर देखते रहते। वे अपने काम में इतने खो जाते कि उन्हें खाने पीने की भी सुध नहीं रहती। स्कूल में वे अध्यापक से अटपटे प्रश्न पूछा करते थे और जब तक पूछते थे, जब तक उनको पूर्ण रूप से संतुष्टि नहीं मिल जाती। उनका मस्तिष्क बहुत तेज था। वह हर चीज़ को ध्यान से देखते थे और उसे समझना चाहते थे। एक दिन अध्यापक बच्चों को पक्षियों के बारे में बता रहे थे। तभी एडिसन के मस्तिष्क में एक प्रश्न आया और उन्होंने अध्यापक से पूछा, सर, हम पक्षियों की भांति उड़ क्यों नहीं पाते? अध्यापक ने कहा, हमारे शरीर पर पक्षियों की भांति पंख नहीं होते, इसलिए हम उड़ नहीं पाते हैं। परंतु एडिसन इस उत्तर से संतुष्ट नहीं हुए। उन्होंने फिर पूछा, सर, पंख तो पतंग के भी नहीं होते, वह कैसे बिना पंखों के उड़ जाती है? प्रश्न तो बहुत ही अच्छा था, पर यह सुनकर कक्षा के सभी बच्चे हंस पड़े। यह देखकर अध्यापक को बहुत क्रोध आ गया। उसे लगा कि यह प्रश्न केवल उसे चिढ़ाने के लिए पूछा गया है। परिणाम स्वरूप एडिसन को स्कूल से निकाल दिया गया। उस समय उनकी आयु केवल आठ वर्ष की थी। स्कूल छूट जाने के बाद उन्होंने घर पर ही शिक्षा प्राप्त की। उनकी माता इस कार्य में उनकी मदद किया करती थी। उनकी माता को एडिसन से बड़ी आशाएँ थी, जैसे अब सभी माताओं को अपने बच्चों से होती हैं, इसलिए वे उनके हर प्रश्न का उत्तर देने का यथासंभव प्रयत्न किया करती थी।
एडिसन घर पर कोई ना कोई नया प्रयोग करते रहते थे। एक दिन उन्होंने एक चिड़िया को देखकर विचित्र प्रयोग किया। उन्होंने सोचा, शायद चिड़िया कीटों को खाती है, इसलिए आकाश में उड़ जाती है। यह प्रयोग करने के लिए उन्होंने कुछ कीट पतंगे और उन्हें पीसकर पकड़े और उन कीटों को पीसकर अपनी नौकरानी को खाने के लिए दे दिए। जब नौकरानी ने इसे खाने से मना कर दिया तो एडिसन ने कहा, यदि तुम इसे खा लोगी तो तुम भी चिड़िया की भांति आकाश में उड़ने लगोगी। यह सुनकर नौकरानी बहुत खुश हुई और उसे खा गई। लेकिन एडिसन का प्रयोग विफल रहा और नौकरानी भी बीमार पड़ गई। बड़े हो जाने पर एडिसन ने एक फैक्ट्री में नौकरी कर ली, जिसमें मशीनों से काम होता था। एक दिन फैक्ट्री की मशीन खराब हो गई, जिसे कोई कारीगर ठीक नहीं कर सका। थॉमस ने अपने मालिक से अनुमति लेकर कुछ घंटों में ही मशीन को ठीक कर दिया। इसके पश्चात फैक्ट्री के मालिक ने प्रसन्न होकर मशीनों को ठीक करने का काम एडिसन को सौंप दिया। थॉमस ने अनेक मशीनों पर प्रयोग करने आरंभ कर दिए। इसी काम में तो उनकी दिलचस्पी थी। अपने इन प्रयोगों के परिणाम स्वरूप एडिसन ने अनेक आविष्कार किए। उनकी खोजों में से प्रमुख था, आप बताएंगे, बिजली का बल्ब। एडिसन के बल्ब के आविष्कार से पूर्व बिजली तो थी, परंतु उनका प्रयोग करने के लिए नहीं होता था, प्रकाश के लिए नहीं किया जाता था। गर्मियों में हवा देने वाला पंखा भी एडिसन ने ही बनाया। ग्रामोफोन का आविष्कार भी एडिसन ने ही किया। एडिसन वास्तव में एक महान वैज्ञानिक थे। उन्होंने जीवन भर मनुष्य के कल्याण के लिए ही कार्य किया। वह सन 1939 तक जीवित रहे। विश्व के लोग थॉमस अल्वा एडिसन और उनके वैज्ञानिक देश देन को हमेशा याद रखेंगे। आशा करती हूँ आपको ये छोटी सी स्टोरी पसंद आई होगी। Thank you.